नमस्कार, जय माता दी। मैं हूं आपके अपनी Life Designer Acharaya Jeetu Singh। बात करेंगे आज कि एक ऐसी एनर्जी जो जब पीछा करती है तो हमें तकलीफ ही देती है, यानी नेगेटिव एनर्जी। कहा जाता है कि अगर अच्छाई है तो बुराई भी है, अगर सात्विकता है तो गंदगी भी है। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी पैरेलल चलती ही हैं। और कहा जाता है कि अगर हमें बीमारी का पता चल जाए तो इलाज बहुत आसान हो जाता है। हमें ये पता चल जाए कि क्या हमारे साथ कोई नेगेटिव एनर्जी पीछा कर रही है तो उससे छुटकारा पाने का रास्ता जल्दी मिल जाता है। लेकिन पहले ये तो पता चले कि क्या आपके ऊपर जादू टोना तो नहीं किसी ने किया हुआ, क्या तांत्रिक विद्या का प्रयोग तो नहीं किया हुआ, क्योंकि करने वाले जो होते हैं ना वो अपने आप को राजा समझते हैं। जब भी ऐसी क्रियाएं, ऐसी विद्या करते हैं, उन्हें ये लगता है कि हमने ये सब चीज़ें की हैं और हमारा पीछा कभी नहीं हो सकता। लेकिन याद रखिएगा, कर्म बहुत बलवान होते हैं। जब हम दूसरों के लिए गड्ढा खोदते हैं, अपने लिए, स्वयं के लिए बहुत बड़ा गड्ढा उनका तैयार होता है, जिनकी जिंदगी में उन्होंने कल्पना भी नहीं की होती। वो उस तकलीफ से गुजरते हैं जिसको कभी अपने रूह कांप जाएगी अगर आप सुन भी लेंगे। बट कहते हैं ना, ऐसे लोग बहुत होते हैं जिन्हें शर्म की कमी होती है, फिर भी फिर भी हम दूसरों का बिगाड़ने में लगे रहते हैं। और जो लोग भी ऐसी क्रियाएं करते हैं उन्हें भुगतना जरूर पड़ता है, ये याद रखना। पर फिलहाल हमें ये है कि आपको बचाना बहुत ज़रूरी होता है, आपको अवेयर करना बहुत ज़रूरी है कि अगर आप इस नेगेटिव एनर्जी के साए में हैं तो आपने कैसे पता लगाना कि आपके साथ कुछ ऐसी एनर्जीज, कुछ ऐसी क्रियाएं, कुछ ऐसी विद्याएं चल रही हैं। तो सबसे पहले आप ये ध्यान रखिएगा, अगर आपके पास, स्वयं के पास एकदम से आपने स्वच्छ वस्त्र धारण किया, नहाए हैं बहुत अच्छे से, आपने परफ्यूम्स का भी इस्तेमाल किया और उसके बावजूद आपके पास कुछ स्मेल आने लगती है, कुछ गंदी स्मेल जिसका आभास आपको होता है, तो यकीन मानिए कुछ नेगेटिव एनर्जीज आपके साथ होती हैं, ये ध्यान रखिएगा। फिर कई बार ऐसा फील होता है कि घर में हम अकेले हैं, कुछ समय बैठे हैं, पर हमारे साथ कोई है, कुछ आवाज़ का आभास होता है। कई बार हम चलते हैं, कुछ पैरों की आवाज़ का आभास होता है। मे बी आपका वहम या डर हो, बट मैं आपको यही कहूँगी आपके साथ नेगेटिव एनर्जीज होती हैं। वहम भी ऐसा कौन सा है कि पीछे आवाज़ आने लगे आपको, ये वहम तो नहीं हो सकता ना, तो उसका मतलब कुछ होगा, कुछ एनर्जीज है, तो इसके लिए मतलब आपको सोल्यूशन निकालना है। फिर दूसरी बात आती है, बहुत सारे लोग होते हैं कि उनके अचानक बार-बार वस्त्र फटना या फिर जलना, बार-बार उन्हीं के साथ। घर में बहुत सारे लोग हैं, प्रेस करते हैं, बहुत सारे लोगों के कपड़े प्रेस होते हैं, लेकिन किसी खास व्यक्ति के कपड़े बार-बार जलना, कभी उनके बिस्तर में कुछ हो जाना, कभी उनके कपड़ों में कुछ हो जाना, कभी उनके जूते अचानक फट जाना, मतलब कुछ ऐसी चीज़ें होना जो किसी और के साथ सामान्यतः नहीं होती हैं। अगर ऐसा हो रहा है तो भी एक कारण होता है आपके पास नेगेटिव एनर्जीज कैच होने का। फिर होते हैं बहुत सारे लोग, कुछ खास व्यक्तियों के पास कभी काले उड़द मिल जाते हैं, काले तिल मिल जाते हैं, उनके पास से ही तेल मिलने लगता है, उनके पास ही कुछ अनवांटेड सी चीज़ें मिलने लगती हैं। तो इसका मतलब कोई ऐसी खुराफाती व्यक्ति है जो आपके पीछे लग चुका है, जो आपका बुरा करना शुरू कर रहा है। ध्यान रखिए इन सारी चीज़ों की काट है, मैं आपको बताऊंगी कि कुछ चीज़ें जो हैं आपने कैसे बचना है इन चीज़ों से। फिर आती है बात की खास करके अमावस्या के टाइम पर घर में किसी खास व्यक्ति का बीमार पड़ना और बार बार पड़ना, जब जब अमावस्या आए तब तब वो व्यक्ति स्ट्रेस में है, तो वो नेगेटिव एनर्जीज थोड़ा सा हाइप लेती है अमावस्या के समय, तो इसीलिए वो एनर्जीज भी उनको परेशान कर सकती हैं। और फिर आती है बात कि रात को सोते समय डरना, डरते हैं बहुत सारे, कई बार बच्चे हैं, बड़े हैं, इनफैक्ट कई बड़ी उम्र के लोग भी डरने लगते हैं। रात को सोते हुए एक डर, दहशत, घबराहट होने लगती है। तो भी यकीन मानिएगा कि आपके पास कुछ नेगेटिव एनर्जी है जो आपको डिस्टर्ब कर रही है। घर के अंदर अचानक बहुत सारी काली मक्खियों का आना, ये संकेत होते हैं नेगेटिव एनर्जीज के, ये पॉजिटिव एनर्जी के संकेत नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। फिर आती है बात कि बहुत ज़्यादा किसी खास व्यक्ति जो पूजा करते हैं, हमारे पूजा पाठी होते हैं, और बार बार उन्हीं का ही दीपक, एक होता है कि कभी हवा से बुझ गया दीपक या फिर किसी कारण से बुझ गया दीपक या जलाते समय गिर गया दीपक, तो वो समझ में आता है। लेकिन अगर आपने दस बार पूजा की है उसमें नौ बार आपका दीपक बुझना या फिर दीपक नहीं जलना, ऐसे व्यक्ति भी नेगेटिव एनर्जीज के घेरे में होते हैं। पहला निवारण तो आपको बता देती हूँ छोटा सा कि क्या करना चाहिए, किस तरीके से आपको बचना चाहिए, और उसके बाद बड़ी विधि विधान से ही आप कुछ अपने तरीके और टोटके जरूर करें ताकि आप उस एनर्जी से पीछा हमेशा के लिए छुड़वा सकें। एक चीज आपने क्या करनी है, पीली सरसों जब भी आप घर से बाहर निकले आपकी राइट पॉकेट में या फिर पर्स में, महिलाएं हैं तो पर्स में रख सकती हैं, पीली सरसों को आपने एक काले कपड़े में बांध करके हमेशा साथ लेकर के जानी है।
हमेशा जो व्यक्ति ऐसी क्रियाओं के बीच में से गुजर रहा है, ये नहीं कि सारे लोग ही उठा करके पीली सरसों की पोटलियां बना बना के, के अपने पर्स में डालना शुरू कर दें। भाई सबको ज़रूरत नहीं है, किसी खास चीज़ों के लिए ही इसका प्रयोग होता है। तो पीली सरसों की जो पोटलियां हैं वो शौक के लिए नहीं बनाई जाएंगी, जो आपकी नेगेटिव एनर्जीज की काट है वो ध्यान रखिएगा। हमेशा पीली सरसों एक छोटी सी पोटली बना करके अपने साथ लेकर के जाएं और जब भी संध्या के समय काम के बाद आप घर लौटते हैं तो वो पीली सरसों अपने सिर के ऊपर से पीछे की तरफ फेंकते हुए ही आप घर में आएं। इससे आपको बहुत ज़्यादा रिलैक्स होना शुरू हो जाएगा। ये पहली क्रिया आपने करनी है। दूसरी क्रिया आपने करनी है कि हर रात 40 दिन लगातार आपने जिस रात जिस दिन से आपने शुरुआत करना है वहां से आपने 40 दिन तोड़ने नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। इसमें कोई परहेज नहीं कि आप शुद्ध नहीं है तो शुद्धता नहीं है तो भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। हर रात आपने स्टील के लोटे में जल भर करके अपने सर की तरफ, जिस तरफ आपका सिर होता है, जमीन पर रखना है और अगली सुबह आपने ये लोटा उठा करके आपने किसी भी पौधे की जड़ में ये डाल देना, लेकिन घर की दहलीज के बाहर जा करके, घर की दहलीज के अंदर इस विधि को नहीं करना है। ये लोटा तो जल का आपने घर के अंदर रखना है, लेकिन जब पानी फेंकने का समय आएगा वो आपने घर के बाहर ले जा करके किसी भी पेड़ पौधे की जड़ में डाल देना है। यकीन मानिएगा आपकी ये नेगेटिव एनर्जी कम से कम 20 टू 30% आपको रिलैक्स दे देगी। और उसके बाद आप विधि विधान से आप किसी की सलाह लेकर के आप इससे छुटकारा पा सकते हैं। और कहा जाता है कि जहाँ पॉजिटिव कर्मा अच्छे होते हैं वहाँ नेगेटिविटी की जगह नहीं होती। कई बार हम उल्टे सीधे स्टेप लेना शुरू कर देते हैं, तंत्र बाधा करा दीजिए, ये करा दीजिए, वैसा करा दीजिए, ऐसा कुछ नहीं। थोड़ा धीरे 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 कुछ अच्छे पॉजिटिव कर्मा कीजिए, कुछ अच्छी चीज़ें कीजिए ताकि आपको रिलैक्सेशन होना शुरू हो जाए। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने का आपको फ़ायदा ये होगा कि जब भी इस तरीके की वीडियो मैं डालती हूँ, खास करके सारी वीडियोस ऑलमोस्ट ऑल आपके हित की होती हैं। घर बैठे आपको रेमेडीज करने का फ़ायदा होता है। घर बैठे ही आप ऐसी ऐसी रेमेडी करके अपने जीवन को बहुत सुखमय बना सकते हैं। तो आपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है, बहुत सारे लोगों तक आपने ये वीडियो पहुंचानी है। हो सकता है कोई इस चीज़ों का शिकार हो रहा हो और आप उसके लिए एक वरदान साबित हो सकते हैं। यानी इस वीडियो को अगर आप दूसरों तक भी पहुंचाते हैं, हो सकता है किसी को इस वीडियो की खास करके ज़रूरत हो, तो ज़रूर दूसरों का भी सहयोग करना चाहिए।
और जब जब हम अच्छे कर्म करते हैं तो हमारी ज़िंदगी में अच्छाइयाँ जुड़ना शुरू हो जाती हैं। आप लोगों ने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ के साथ नोटिफिकेशन बटन को ज़रूर ऑन कीजिए ताकि ये वीडियो आप तक ज़रूर पहुंच जाए जो जो वीडियो मैं अपलोड करूं। अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं तो नीचे दिए नंबरों पर संपर्क भी कर सकते हैं, अपॉइंटमेंट लेकर के आप अपना समय निर्धारित करा सकते हैं और आप हमसे बात भी कर सकते हैं, फ़ोन कंसल्टेंसी भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर भी आप कंसल्टेंसी कर सकते हैं और ये सारे माध्यम आपको मिल सकते हैं। आप अपनी अपॉइंटमेंट पहले बुक करवा लीजिए। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, पॉजिटिव रहिए। जब जब हम पॉजिटिव रहते हैं तो नेगेटिविटी से हमेशा दूर रहते हैं। जल्दी हाजिर होंगे एक अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।